टोक्यो ओलंपिक 2020 में भारत की वेटलिफ्टर mirabai chanu ने इतिहास रच दिया। उन्होंने उनचास किलोग्राम में रजत पदक हासिल किया है। वेटलिफ्टिंग में यह दूसरी बार है जब भारत ने ओलंपिक में मेडल जीता। इससे पहले 2000 के सिडनी ओलंपिक में कर्णम मल्लेश्वरी ने कांस्य पदक हासिल किया था। चानू ने क्लीन एवं जर्क में 115 किलोग्राम और स्नैच एवं स्नैच में सैंतालीस किलोग्राम में 202 किलोग्राम वजन उठाकर रजत पदक अपने नाम कर लिया। वहीं यह पहली बार है जब भारत ने ओलंपिक के पहले दिन पदक जीता। मीराबाई भारोत्तोलन में रजत पदक जीतने वाली पहली भारतीय हैं। स्नैच के बाद mirabai chanu दूसरे नंबर पर थी। इसके बाद क्लीन एंड जर्क के पहले प्रयास में mirabai chanu 110 किलोग्राम उठाने में कामयाब रहीं। दूसरे प्रयास में mirabai chanu 115 किलोग्राम वजन उठाने में कामयाब रही थी। हालांकि वो तीसरे प्रयास में नाकाम रही और रजत पदक से संतोष करना पड़ा। कौन है mirabai chanu, जरा देखिए। फिलहाल तो सिल्वर गोल्ड मेडलिस्ट हैं। 8 अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे में इनका जन्म हुआ। मणिपुर की राजधानी इम्फाल की रहने वाली हैं मीराबाई। इम्फाल का नाम रोशन किया, भारत का नाम रोशन किया। 26 साल की चानू को बचपन में ही तीरंदाजी का शौक था, यानी एथलीट बचपन से इनमें दिखने लगा था। चानूबाई तीरंदाजी में ही अपना करियर भी बनाना चाहती थी क्योंकि शौक बड़ी चीज है। 8वीं कक्षा के बाद उनका झुकाव वेटलिफ्टिंग की ओर हो गया। वेटलिफ्टर कुंजरानी से प्रेरित होकर चानू ने वेटलिफ्टिंग शुरू की। चानू ने 11 साल की उम्र में पहला स्वर्ण पदक जीता। mirabai chanu पहले भी कई मेडल जीत चुकी हैं। 2014 में ग्लासगो में हुए कॉमनवेल्थ गेम्स में सिल्वर मेडल हासिल किया है इन्होंने। mirabai chanu ने 2016 के रियो ओलंपिक गेम्स के लिए क्वालिफाई किया। 2017 में हुए वर्ल्ड वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप में गोल्ड लेकर आई थी mirabai chanu. 2018 के कॉमनवेल्थ गेम्स में चानू ने गोल्ड मेडल अपने नाम किया।